ओम शंति आज बाबा की पांच तारीक की मुर्ली प्यारे बाबा कह रहे हैं मीठे बच्चे एक कांत में बैठ ऐसे अभ्यास करो जो अनुभव हूँ मैं शरी सिभिन्द चेतन आत्मा हूँ बिकटी अकाल तक्त पर विराजमान हूँ चमकता हुआ दिव्य सितारा मैं देह नहीं हूँ देह से न्यारे आत्मा हूँ बाबा कहते हैं मीठे बच्चे एक कांत में रह के एक कांत में बैठ ऐसा अनुभव करो कि इस शरीर चमड़ी को छोड़ बाब के पास जाती हूँ बिकटी में बैठी मैं आत्मा एक बाबा की याद में हूँ एक बाबा मेरा संसार है और दे सहित जो भी सब है वो सब कुछ बाबा का है मुझ आत्मा का संसार मेरा बाबा है बाकि सब कुछ बाबा का है तो मैं आत्मा एकांत में माना एक बाबा की याद में समाई हुए हूँ और इस विजन को क्रेट करेंगे कि मुझ आत्मा के अंतिम घड़ियों में इस चनम के अंतिम घड़ी में मैं आत्मा ने एक बाबा की स्नेह भरी याद में इस चमड़ी को छोर बाब के पास बतन में गई बाबा के ते बैठे बैठे बाबा की याद में आशरीरी हो जाओ बस मैं आत्मा और मेरा बाबा मैं आत्मा और मेरा बाबा बाबा केते इस प्रैक्टिस से दे का जो भान है वो तोटता जाएगा बाबा की मुर्ली में आज मुख्य अभ्यास है अपने को आशरीरी समझो अपने को आत्मा समझो और बाबा को याद करो और शरीर का भान छोड़ो सारा दिन में इस प्रैक्टिस को मुझे घड़ी घड़ी अभ्यास करना है और बाबा ने कहा परन्तु सवेरे सवेरे एकांत में सुबह के समय अपने साथ ऐसे बाते करनी है विचार सागर मन्धन करना है कि मैं आत्मा हूँ और मुझे एक बाबा की याद में रहते हुए ही इस दे को त्यागना है और इस संकलप में कि मैं आत्मा आया की आया बाबा की सच्ची गोद में बाबा ने कहा बाबा की गोद सच्ची गोद है बाबा की गोद रुखानी गोद है ऐसे ऐसे अपने से बाते करनी है बाबा ने कहा सव दर्शन चकधारे बनो सब का दर्शन सब के आदी मद्धे अंत के पाट का दर्शन अभी बाबा आया है बाबा ने कहा बाबा आया है भागी रत में उनके बहुत जन्मों के अंत के जनम में बाबा कहते विचार सागर मंधन करोगे तो इससे तुमको खुशी भी रहेगी और इसमें एकांत भी जरूर चाहिए एक बाबा की याद में शरीर का अंत हो अपने को बाबा कहते अपने को आत्मा नहीं समझने से बाब, टीचर, गुरू सब को भूल जाते तो बाबा कहते एकांत में बैट ऐसे ऐसे बात करो रूरिहान करो जितना समय मिले यही कोशिश करते रहो इसी प्रैक्टिस में बुद्धी को बाबा ने कहां बीजी रखो अपनी सच्ची कमाई करो और बाबा ने सेवा की युक्तियों में बताया मंदिरों में जाकर बाबा ने विशेश सेवा के लिए कहा फिर साथ में बाबा कहते जितर पॉकेट में रखो और ट्रेन आदी में जाकर भी बाबा की सेवा करो बाबा कहते तुमको खुशी भी रहेगी और फिर बाबा ने कहा जो नेंदरा जीत बनना है तो जब कमाई बढ़ती जाएगी खुशी बढ़ती जाएगी तो बाबा कहते कि आपको नेंद को जीतना भी आसान सहज हो जाएगा और सब इड़ उठकर बाबा को याद करेंगे बाबा ने वर्दान में विशेश अटेंशन दिलाया बिन्दता को मिटाकर एकांत लाने वाले सच्चे सेवाधारी भव बाबा कहते हैं कि ब्रामन परिवार की विशेशता क्या है विशेशता यही है अनेक होते भी एक है फिर बाबा ने कहा कि आपकी जो एकता है वो ही सारे विश्व में एक धरम एक राज्य की स्थापना के निमित बनती है इसलिए बाबा कहते हैं कि विशेश अटेंशन देना है बिन्यता को मिटाव एकता लाओ तो बाबा ने कहा आज वो ही सच्ची सेवाधारी है सेवा स्वयम प्रति नहीं लेकिन सेवाधारी जो है उनकी सेवा सर्वप्रति रहती है स्वयम का सब कुछ सेवाप्रति स्वाह करते हैं कैसे करना है जैसे साकार बाबा ने सेवा में हडियां भी स्वाह करी है तो बाबा केहते ऐसे आपकी हर कर्मेंद्रियों के द्वारा सेवा होती रहे लैनों द्वारा, मुख द्वारा, हाथों द्वारा, हर कर्मेंद्रियों के द्वारा सेवा जिसका विशेश अधार है बाबा की याद स्लोगन है परमात्म प्यार में खो जाओ परमात्मा के प्यार में खो जाओ तो दुखों की दुनिया भूल जाएंगे परमात्म प्यार में खोने की विदी है मुडली जब हम मुडली को पढ़ते हैं और मुडली को पढ़ते पढ़ते उन अनुभवों में जाते हैं तो हम इस दुनिया की दुखों को या दूल्ख की इस दुनिया कोई भूल जाते हैं ओम शान्ती प्यांती झाल झाल